असलाम वालेकूम डियर वीवर्स स्पोर्ट्स न्यूज के साथ मैं हूँ आतिफ निसाम आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सौथ अफरीका के स्पिनर बॉलर शमसी को अपने जूते वाला एक्शन महंगा पड़ गया डियर वीवर्स आज पाकिसान और सौथ अफरीका के दर्मियान पहले टी-20 मैच में सौथ अफरीका के स्पिनर पॉलर शमसी ने जब मौहमद हवीज को आउट किया तो उन्होंने अपने अक्शन में जूता उतारा और लंपर डाइल करके जूते को अपने कान पर लगाया डियर वीवर्स अफरीका के मताबिक आज पाकिसान और सौथ अफरीका के दर्मियान पहला टी-20 मैच था जिसमें सौथ अफरीका ने पहले बैटिंग करते हुए पाकिसान को 189 का टारगेट दिया जो के पाकिसान ने आखरी ओवर में अचीव कर लिया पाकिस मैच में एक दिल्चस्प मनसर सामने आया जब सौथ विका के स्पिनल बॉरलर शमसी ने मुहमद हफीज को स्टंप आउट किया तो उन्होंने एक्शन में अपना जूता उतारा और नमबर डायल करके कान पर लगा दिया उसके बाद उन्होंने घुसे में अपना जूता जमीर पर फैंक दिया और अपने साती खिलारी ने मजाग में उनका जूता उठाया और चुपा लिया जिसको कैमरे की आँख में क्याप्चर कर लिया और ये लाइव मंसर सामने आया खिलारी ने जूता चुपा लिया dear viewers दफसिलाद के मताबिक सौ तफीका की स्पिनर बॉलर शमसी जब अपने साथी खिलाडी से मिलने के बाद बॉलिंग कराने के तरफ जा रहे थे तो उन्होंने अपने जूता अपने कप्तान से जाकर पूछा इसके बाद उस साथ ही खिलाडी ने शम्सी को जिताफ वाबस कर दिया जियर वीवर्स बज़ित स्पोर्ट्स नियूस के लिए आप मेरे चैनल को सबस्कारब भी कर सकते हैं मुझे इजाज़त दे आपका मेजबान आतिफ निजाम अल्ला हाफीज